अध्याय सात त्रिशंकु के मंदिर में गर्म धूप से बचने के लिए लकड़ी की छतरी के साथ पत्थर की बेंचें थीं। मांगलिका एक बेंच पर बैठी थी। वह हमेशा सोचती थी कि भगवान त्रिशंकु उल्टे क्यों थे। उसने सुलोक के कुछ लोकगीतों में सुना था कि त्रिशंकु देवताओं और पृथ्वी के किसी ब्रह्म ऋषि के मध्य झगड़े में फंस गए थे। करीब एक घंटे बैठकर वह मंदिर के पास के छेद में से सीढ़ियां उतरकर शहर में दाखिल हो गई। यह उसके निवास का एक शॉर्टकट था। घर पर उसकी माँ ने उसे खाना खाने के लिए कहा। वह ज्यादा भूखी नहीं थी, लेकिन उसने भोजन किया। उसने अपनी माँ से पूछा, माँ, क्या आप जानती हैं पृथ्वी पर लोग जमीन के ऊपर रहते हैं? माँ ने आश्चर्य से उसकी ओर देखा और पूछा, वे सूर्य की गर्मी को कैसे सहन करते हैं? सुलोकरख सूर्य के समीप था और शक्तिशाली सूर्य किरणें प्राप्त करता था। कोई भी सूरज का सामना आधे घंटे से ज्यादा नहीं कर सकता था, इसलिए लोग जमीन के नीचे रहते थे। मांगलिका ने जवाब दिया, सूरज की रोशनी कम तीव्रता के साथ वहां पहुंचती है। माँ ने कहा, जब परिवहन शुरू होगा तो मैं धरती पर आना पसंद करूंगी।